हेलो नमस्कार साथियों, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल Maa ASHA E S point में स्वागत है। मेरे साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको class 12th sent up exam 2023 के हिंदी के सेट ए के जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं सबको सॉल्व करने वाला हूं। इसी वजह से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। चलिए फास्ट में इसके सभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो प्रथम क्वेश्चन है इसका, यहाँ प्रत्येक मनुष्य किसी न किसी के विरोध में खड़ा है और किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचने के लिए प्रतिष्ठा, सम्मान, शक्ति व आराम के लिए संघर्ष कर रहा है। यह पंक्ति किस पठित पाठ से है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको शिक्षा से है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरेवा परेवा उदय प्रकाश की कैसी कृति है? कहते हैं अरेवा परेवा उदय प्रकाश की कैसी कृति है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कहानी, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उसने कहा था कहानी शीर्षक में किस शहर, शहर का चित्रण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अमृत शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काठ का सपना के रचयिता कौन है? तो काठ का सपना के जो रचयिता हैं वो है आपके गजानन्द माधव मुक्तिबोध, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण का पुकार का नाम क्या था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बाउल, यानी कि इसको बचपन में लोग बाउल नाम से पुकारते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्धनारीश्वर हिंदी साहित्य की कौन विद्या है? कहते हैं अर्धनारीश्वर हिंदी साहित्य की कौन विद्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि निबंध हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस पत्रिका के संपादन के कारण रघुवीर सहाय का नाम प्रसिद्ध हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको दिनमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कवि ने लिखा है खेत रहने वालों की सूची अप्रकाशित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि अशोक वाजपेयी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांव का घर शीर्षक कविता ज्ञानेंद्र पति के किस संग्रह का अंश है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि संशयात्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग विधाता है, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि अधिनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयप्रकाश जो नारायण की पत्नी का नाम क्या था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको प्रभावती देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण क्रांति पाठ का ऐतिहासिक भाषण गांधी मैदान में जयप्रकाश नारायण ने किस वर्ष दिया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 5 जून उन्नीस सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिकंस्ट्रक्शंस ऑफ इंडिया पॉलिटी नामक पुस्तक के रचनाकार कौन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको जयप्रकाश नारायण जी, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर के माता पिता का नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मनरूप देवी एवं रवि सिंह, मनरूप देवी एवं रवि सिंह, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोज शीर्षक कहानी का नायिका कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको मालती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अज्ञेय का पूरा नाम क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सी, यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भगत सिंह के पिता कितनी बार जेल गए? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अनेक बार, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लहरों के राजहंस नाटक के रचनाकार कौन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा मोहन राकेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिपाही की माँ शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की कौन विद्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि एकांकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहन राकेश का जन्म किस वर्ष हुआ था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको 8 जनवरी 1925 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कड़वक जायसी की किस रचना से लिया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पद्मावत से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायसी किस शाखा के कवि है? जायसी किस शाखा के कवि है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि प्रेम मार्गी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास किस भक्ति धारा के कवि है? सूरदास किस भक्ति धारा के कवि है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको कृष्ण भक्ति धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूरदास के पद आ, उनकी किस पुस्तक से लिया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सी, यानी कि सूरसागर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलसीदास का मूल नाम क्या था? तो राम बोला या रा, राधा बोला या राम बोला या श्याम बोला या भरत बोला? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको तुलसीदास का मूल नाम क्या था? इसका क्या होगा? राम बोला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलसीदास की पत्नी का नाम क्या था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको रत्नावली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभादास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा स्वामी अग्रदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भक्तमाल के रचनाकार कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको नाभादास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिवाजी के पुत्र का नाम क्या था? तो साहू जी, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूषण की कृति निम्न में से कौन नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको राधा रस किले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मालती के पति का नाम क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको महेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद किस वाद के कवि है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपको ए, छायावाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रगीत और समाज शीर्षक निबंध किस पुस्तक से लिया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाद विवाद संवाद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूठन शीर्षक आत्मकथा के लेखक कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सी, ओम ओम प्रकाश वाल्मीकि जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि के माता पिता का नाम क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मकुंदी देवी एवं छोटन लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जे कृष्णमूर्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शंकर प्रसाद की नाट्य कृति निम्न में कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो गया ध्रुव स्वामिनी, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता की केंद्रीय और प्रमुख प्रेरणा क्या थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा यथार्थनिष्ठ राष्ट्रीय भावधारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान स्वयं को असहाय एवं विवश क्यों कहती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा पुत्र वियोग के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुभद्रा कुमारी चौहान के प्रतिनिधि कविता संग्रह का नाम क्या है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बी, यानी कि मुकुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कवि ने सील खड़िया चौका शब्दों का प्रयोग किया है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि शमशेर बहादुर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी के एडिशन किस लेखक को कहा जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बालकृष्ण भट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक कविता में लोहा किसका प्रतीक है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कर्म का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार जीत कैसी रचना है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा हार जीत यह कैसी है? तो यह गद्य कविता है, गद्य कविता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नदी के द्वीप के रचनाकार कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अज्ञेय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर सूरदास के पद में कौन भाव है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको वात्सल्य भाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नामवर सिंह के गुरु कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें ये न कराओ भूखे रह, रह लेंगे, इन्हें इस गंदगी में न घसीटो, यह कथन किसका है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको भाभी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिछ कहानी किस नाम से जानी जाती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको जादुई यथार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्यारी बिटिया से पूछूंगा बतलाओ आसपास कहाँ कहाँ लोहा है, यह पंक्ति किस कविता से लिया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको प्यारे नन्हे बेटे को। तो मेरे साथी हमने 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को फास्ट में हमने सॉल्व किए हैं। इनमें से आपका कितना सही हुआ है आप हमें कमेंट में बताएंगे। बाकी 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को और अभी सॉल्व करना है। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देंगे। चलिए फास्ट में इसके सभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचायती राज में क्या खो गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पंच परमेश्वर खो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, जो जो सो जा बच्ची सो जा या सो जा बच्ची सो जा, यह लोरी किस आ, यह जो है यह लोरी किस शीर्षक पाठ से है? तो पेशगी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोपासा किस देश के रहने वाले थे? तो ये फ्रांस के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यथार्थ के इस लेन देन का नाम ही संसार है, यह किस शीर्षक पाठ की पंक्ति है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको हंसते हुए मेरा अकेलापन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सच्चिदानंद शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? सत्य जोड़ चित्त जोड़ आनंद बराबर सच्चिदानंद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुनर्जन्म शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो पुनः जोड़ जन्म क्या होगा? पुनः जोड़ जन्म बराबर पुनर्जन्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंदिर शब्द कौन सा संज्ञा है? तो मंदिर के अंदर ये क्या होगा? जातिवाचक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एशिया शब्द कौन संज्ञा है? तो एशिया जो है यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोती शब्द कौन संज्ञा है? तो देखिए ये जो है ऑप्शंस के अनुसार द्रव्यवाचक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दल शब्द कौन संज्ञा है? दल शब्द कौन सा संज्ञा है? तो यह क्या है? समूहवाचक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सप्तऋषि कौन सा समास है? तो देखिए सप्तऋषि है ना, सात गो है ना, तो जहाँ गिनती आए वहाँ द्विगु समास, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अन्न जल शब्द कौन समास है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पदच्युत शब्द कौन समास है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीलांबर शब्द कौन समास है? नीलांबर शब्द कौन सा समास है? तो कर्मधारय, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा सॉरी निरांबर, ये हो जाएगा आपको बहुव्रीहि, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यशोदा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? यशः जोड़ दा बराबर यशोदा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तथैव शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तथैव तथा जोड़ एव, तथा जोड़ एव बराबर तथैव होता है, तत् जोड़ एव बराबर तथैव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आदर शब्द का विशेषण क्या होगा? तो आदर का क्या होगा? सीधे आदरणीय होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीव शब्द का विशेषण क्या होगा? तो जीव का जैविक हो जाएगा, जीव का जैविक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोक शब्द का विशेषण क्या होगा? लोक का लौकिक हो जाएगा, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत शब्द का विशेषण क्या होगा? तो भारत का भारतीय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साकार शब्द का विलोम क्या होगा? तो साकार का क्या होगा? निराकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नर शब्द का विलोम क्या होगा? तो नर का नारी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्द्र शब्द का विलोम क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको शुष्क, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नूतन शब्द का विलोम क्या होगा? तो नूतन का हो जाएगा आपको पुरातन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्री गणेश करना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका मतलब क्या होगा? आरंभ करना, यानी कि शुरुआत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सब धन बा-, बाईस पसेरी मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अच्छा खराब सबको एक समझना, अच्छा खराब सबको एक समझना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिर ऊंचा होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा सम्मान में वृद्धि होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचों उंगली घी में होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अत्यधिक लाभ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कायर शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको निडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हर शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा आपको विषाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमति शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कुमति। नेक्स्ट क्वेश्चन है झ का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तालु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ढ का उच्चारण स्थान क्या है? ढ यानी कि मूर्धा होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो का उच्चारण स्थान क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको दंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब का उच्चारण स्थान क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ओष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है समास के मुख्यतः कितने भेद हैं? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको, देखिए इसमें ऑप्शंस के अनुसार से जो है सात आठ दिया हुआ है, तीन चार ही होगा ऑप्शंस के अनुसार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ण के कितने भेद हैं? तो दो वर्ण, स्वर्ण और व्यंजन वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए किस सर्वनाम का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको संबंधवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यह काम आप कर लूं किस सर्वनाम का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको निजवाचक। क्या होगा? निजवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैंने तुम्हें उसकी पुस्तक दी तो किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको निजवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिसके आर पार देखा जा सके उसके लिए एक शब्द कौन होगा? तो पारदर्शी होगा, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईश्वर में विश्वास रखने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसको आस्तिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसके समान दूसरा ना हो उसके लिए एक शब्द कौन होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अद्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राम ने रावण को मारा किस कारक का उदाहरण है? इसका हो जाएगा आपको कर्ता कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है लव कुश राम के पुत्र है यह किस कारक का उदाहरण है? तो संबंध कारक का उदाहरण होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणेश बड़े जोरों से रोता हुआ जा रहा था, कौन पदबंध है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क्रिया विशेषण पदबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे महाविद्यालय के प्राचार्य आ रहे हैं, तो कौन पदबंध है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विशेषण पदबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुनय शब्द कौन लिंग है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको पुल्लिंग। नेक्स्ट ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एकता शब्द कौन लिंग है? तो स्त्रीलिंग होगा। नेक्स्ट और अंतिमा क्वेश्चन है कि लड़की घर जाती है किस वाक्य का उदाहरण है? तो क्या होगा इसका आंसर आप हमें बताएंगे। प्रश्नवाचक वाक्य या संयुक्त वाक्य या सरल वाक्य या मिश्र वाक्य, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो आप हमें कमेंट में बताएंगे। बाकी हमने इसके सौ का सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।